प्रेश दे बेल आइकन ओन दी यूट्यूब आद और नेवर मिस अनादर अपडेट टावर एंफ्रास्ट्रक्चर प्रोभाइडर एस्सेशन अफ इंडिया और तेलिकॉम रेगुलिटरी अथोरिटी अफ इंडिया के भी एक चर्चा हो रही है इस चर्चा के अंतरगत एक पाइलेट प्रोजेक्ट लॉंच किया जाएगा जिसे कॉमन डक्ट पॉलिसी के नाम से जाना जाएगा इस पॉलिसी यानि कि परियोजना के अंतरगत बिजली केबल टीवी और होम ब्रोडबेन इंटरनेट सेवाओं के लिए एक कोमन अंडरक्राउंड ओप्टिकल फाइबर केबल रखा जाएगा साथी साथ बुनियादी ढाचे को साजा करने का भी नेत्रित तो होगा फाइबर का इंफ्रास्ट्रक्चर फाइबर प्रदाताओं द्वारा स्वामीत तो होगा और इन इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोड़र्स ने तीम तरह के बिजनेस मोडल सुझाए हैं इन में सारवजनिक निजी साज़डारी अधिकारियों द्वारा लगाये गए फाइबर लगाने और नगरपाली का एवंग ओपरेटरों के बीज रेविनियू सेयर करने के लिए एक बार का सुल्क सामील होगा इस परियोजना के अंतरगत एक पाइलेट प्रोजेक्ट की भ अप्टिक फाइबर केबल्स को सारवजनिक उपलब्धता के साथ एंटरप्राइजों, घरों और की डवलप्मेंट इनिस्टिटियोशन्स तक पहुंचाई जाएगी इससे नगरपाली काओं, ग्रामीन छेत्रों और राष्ट्रिय राजमारगों में अप्टिक फाइबर प्रदान करने के लिए राज्य, इस्थानिय निकाई और निजी छित्र से जुड़े सायोग मोडेल को बढ़ावा दे कर किया जाएगा, सरकार एक नेशनल डिजिटल ग्रेड लागू करने पर भी विचार कर रही है, जिसके अंतरकर एक कोमन वायर के जर्गे, केंद्र, र राज्य और इस्थानिय निकाईयों में विजले, इंटरनेट और केबल टिवी जैसी सेवाएं उपलब्द कराई जाएंगे, जानकारी के लिए बता दें कि ट्राइने अप्रेल 2017 में जार्खन सरकार के साथ देवगर जीले में इस परियोजना की एक परिच्छन शुरू की जहां कई तरह के वाइर के जगा पर एक कॉमन वाइर उपलब्द कराई गई थी, बाहराल, Tower and Infrastructure Provider Association और Telecom Regulatory Authority of India के भी शुरू की गई इस परियोजना से भारत के हर सहर और हर गाउं को स्मार्ट सिटी बनाने में मदद मिलेगी